दोस्तों इस फ़ोन से इस फ़ोन पे हम कॉल कर रहे हैं, सुनिएगा क्या होता है।
Hello, Priyanka is calling. Hello, Priyanka is calling. Hello, Priyanka is calling.
तो अभी आप सुन रहे हैं, यहाँ पे साफ बोल रहा है हेलो प्रियंका इज कॉलिंग. तो यहाँ पे आपके फ़ोन पे कॉल आएगा तो इसी तरह से फ़ोन नाम बोलकर बताएगा किसका कॉल आ रहा है और कॉल स्क्रीन पे भी जो है फुल फोटो दिखेगा। जिसका भी फोटो आप सेट कर देते हैं उसका फोटो जो है फुल स्क्रीन पे दिखेगा और कॉल आने पे फ़ोन नाम भी जो है बोलेगा। देन कॉल के बैकग्राउंड में भी जो ये फोटो दिखेगा जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लगेगा। अगर आप भी चाहते हो कि आपके फ़ोन पे जब भी किसी का कॉल आए तो फ़ोन ज़ोर ज़ोर से नाम बोलकर बताए कि किसका कॉल आ रहा है और कॉल स्क्रीन पे भी जो है फोटो दिखे, तो ये स्पेशल वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो को देखने के बाद बिल्कुल जो है आप अपने कॉल स्क्रीन पे फुल फोटो लगा पाओगे और कॉल आने पे नाम भी जो है बुला पाओगे। जब भी कॉल आएगा फोन नाम बोलकर बताएगा। तो ये जो है ज़बरदस्त ट्रिक है, ये ज़बरदस्त ट्रिक आप भी अपने फ़ोन में सेट कर सकते हैं। एक ही ट्रिक से आप दो काम जो है कर सकते हैं। फुल स्क्रीन कॉल बैकग्राउंड में लगा सकते हैं, फोटो सेट कर सकते हैं फुल स्क्रीन पे कॉल आने पे, और कॉल आने पे नाम भी जो है बुला सकते हैं। तो ये हम कैसे किए, आप अपने फ़ोन में कैसे करोगे, जानने के लिए आपको पूरा वीडियो जो है शुरू से लेकर अंत तक देखना होगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, बताते हैं कि कॉल आने पे फ़ोन नाम बोलकर कैसे बताएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आप लोग दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किए तो जो वीडियो आप देख रहे हैं उस वीडियो के नीचे देखोगे तो आपको एक लाइक वाला बटन यहाँ पे दिखेगा। तो क्या करना है, वीडियो को यहाँ से लाइक कर देना है। वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लग और आप लोग लाइक नहीं करते हैं तो वीडियो बनाने का मन भी जो है नहीं करता रहता है। आप लोग जितना ज़्यादा लाइक करोगे उतना अच्छा अच्छा वीडियो जो है मैं आपके लिए बनाऊंगा। तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, यहाँ से शेयर पर टच करके दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप पे शेयर भी कर दीजिएगा। नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग कहाँ कहाँ से ये वीडियो देख रहे हैं उस शहर का, अपने गली शहर का नाम लिख के जरूर भेजिएगा। आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बताते हैं कि आप अपने फ़ोन में ये कैसे सेटिंग करोगे जिससे कॉल आएगा तो फ़ोन जो है नाम बोलकर बताएगा। तो इस फ़ोन में तो हम सेटिंग कर दिया, अब इस फ़ोन में आपको करके दिखाते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा दोस्तों, प्ले स्टोर आपको खोल लेना है। प्ले स्टोर खोलने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है कॉल कॉलर नेम, ठीक है, कॉलर नेम अनाउंसर, ठीक है, इस तरह से लिख के आपको सर्च करना है। जब कॉलर नेम अनाउंसर लिख के सर्च करोगे तो फर्स्ट में ही एप्लीकेशन मिलेगा, इसको आपको फ़ोन में इंस्टॉल जो है कर लेना है। दोस्तों ये एप्लीकेशन जो है ना काफ़ी जो है इन्हेंस होके आया इस बार, काफ़ी बढ़िया अपडेट लेके जो है इस बार आया है। इस बार हर फ़ोन में ये काम करता है और ये काफ़ी बढ़िया से नाम भी जो है बोलता है। रेटिंग इसको काफ़ी बढ़िया मिला हुआ है, साढ़े तीन के लगभग है और डाउनलोड दस एम प्लस है, मतलब कि समझ सकते हैं एक करोड़ से ज़्यादा लोगों ने इसको जो है डाउनलोड करके अपने फ़ोन में रखा हुआ है और इसका यूज डेली वे में जो है करता भी है। तो चलिए इस एप्लीकेशन को ओपन करके इसका सेटिंग देखते हैं कि सेटिंग आपको क्या करना है। सो फ्रेंड्स पहली बार इसको ओपन करोगे तो ये इस तरह से ओपन जो है होगा।
आपको थोड़ा देर वेट करना है, उसके बाद यहाँ पे अगला सेटिंग जो है इसका आ जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा देर हमको वेटिंग करना है, अभी जो है ये लोडिंग ले रहा है। तो लोडिंग लेने के बाद हमारे सामने इस तरह से डिफ़ॉल्ट ऑप्शन आ गया लैंग्वेज का, तो हमें डन पे टच कर देना है। उसके बाद हमारे सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा तो यहाँ पे कट कर देना है इसको, ठीक है, क्योंकि हम प्रीमियम नहीं फ्री वाला यूज कर रहा है। उसके बाद कॉल अनाउंसर को जो है यहाँ से ऑन करना है। ये ऑन जैसे ही करोगे तो यहाँ पे ये सब जो है ऑप्शन आपको जो है यहाँ पे ऑन करने के लिए बोलेगा। तो एक ऐड आ गया, फ्री का एप्लीकेशन ऐड आता है तो ऐड को यहाँ से कट कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमें जो है ऑप्शन मिलता है तो यहाँ पे कॉल अनाउंसर सेट एट डिफ़ॉल्ट कर देंगे। उसके बाद ना यहाँ पे हमें जो है क्या करना है, सारे ऑप्शन पे जो है टिक कर देना, ठीक है। चाहे फ़ोन फेवरेट में हो या रिंग में हो या साइलेंट में हो या अननोन नंबर हो या नेम से फ़ोन आए, सब में जो है यहाँ पे नाम बोले। उसके बाद announcer and number of announcer full कर दीजिएगा। उसके बाद नीचे आइएगा और यहाँ पे सेव सेटिंग जो है कर दीजिएगा। सेव सेटिंग करोगे तो एक ऐड चलेगा पाँच सेकंड का, ऐड यहाँ से कट कर दीजिएगा। ये एप्लीकेशन पे ऐड ज़्यादा नहीं आता है, पाँच सेकंड का ही आता है। बहुत सारा ऐसा एप्लीकेशन जो तीस तीस सेकंड का जो है यहाँ पे ऐड लगा के रखता है। तो ये एप्लीकेशन खास बात यही है कि इसमें ऐड भी आता है तो दो चार सेकंड का ही ऐड आता है। उसके बाद यहाँ पे आप चाहते हो कि व्हाट्सएप पे कोई भी मैसेज करे तो व्हाट्सएप पे भी जो है ये बोले तो इसको ऑन कीजिएगा यहाँ से, ठीक है। गिव परमिशन दीजिएगा और मैं इसको परमिशन जो है यहाँ से एलोवेट कर देता हूँ ताकि ये जो है व्हाट्सएप भी जो है मैसेज बोल के बताए कि किसका मैसेज जो है व्हाट्सएप पे आ रहा है। अब इस सबको भी जो है ऑन कर दीजिएगा ताकि फ़ोन रिंगर में हो या फेवरेट में हो या साइलेंट में हो, सभी में काम करे। उसके बाद ये अनाउंसर व्हाट्सएप पे एक ही रखिएगा, ज़्यादा नहीं रखिएगा। उसके बाद सेव सेटिंग कर दीजिएगा, फिर ऐड आएगा चार पाँच सेकंड का तो ऐड यहाँ से कट कर दीजिएगा। अब जैसे जैसे बता रहा हूँ वैसे वैसे कीजिएगा, थोड़ा टाइम दीजिएगा तो वीडियो जो है आप अच्छा से सीख पाइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम बैक आ गए। अब आप चाहते हो कि भाई एसएमएस में भी जो है ये अनाउंस करे तो एसएमएस वाला भी सेटिंग जो है आप यहाँ से ऑन कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे एसएमएस में भी जो है सेव सेटिंग कर दीजिएगा। सेव सेटिंग हो गया एसएमएस में। अब हम बैक आते हैं। यहाँ पे अगला ऑप्शन जो है दोस्तों यहाँ पे मिलता है डायलर थीम्स का, बैटरी अनाउंसर्स का, ये सब भी जो है आप चेंज कर सकते हैं। मतलब फ़ोन को जब भी चार्ज में लगाओगे तो बैटरी जो है यहाँ पे अनाउंस करेगा कि फ़ोन में कितना परसेंट बैटरी का है, चार्ज में फ़ोन लगा है या नहीं लगा है, डिस्कनेक्ट हो गया है, ये सब जो है आप यहाँ पे सेव सेटिंग जो है कर सकते हो इसको ऑन करके। तो यहाँ पे मैं इसको ऑन जो है कर दिया हूँ, ठीक है। अब हम बैक आते हैं। यहाँ पे हमें जो है क्या करना है, थीम बदलना है, ठीक है। डायलर थीम यहाँ पे देख सकते हैं, डायलर थीम है। तो डायलर थीम आपको कस्टम वाला ऑप्शन पे टच करना है, देन गैलरी में आ जाना है, गैलरी से एक जो है फ़ोटो ले लेना है, क्योंकि यहाँ पे इसका हम जो है डायलर थीम यूज नहीं करेंगे, हम जो है अपना यूज करना चाहते हैं। तो यहाँ पे एक फ़ोटो ले लिए, ये फ़ोटो ले लिए, इस पर हम टिक करेंगे और अप्लाई जो है कर देंगे। अब हमारा काम यहाँ पे ख़त्म हो गया। अब यहाँ पे हम कॉल करते हैं, देखते हैं फ़ोन नाम बोल के बताता है या नहीं बताता है। तो यहाँ पे हम कॉल जो है कर रहे हैं उसी नंबर पे।
Hello Rambabu Kumar is calling.
तो सुन सकते हैं यहाँ पे
Hello Rambabu Kumar is calling.
ये लड़की बोल रही है Rambabu Kumar is calling.
Hello Rambabu Kumar is calling.
Hello Rambabu Kumar is calling.
तो इस तरह से आपके फ़ोन पे जब भी कॉल आएगा तो फ़ोन जो है यहाँ पे नाम बोलकर बताएगा कि किसका कॉल आ रहा है। जिसका भी कॉल आएगा उसका नाम बोलकर जो है ये बताएगा कि इसका कॉल आ रहा है, उसका कॉल आ रहा है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग हो जाता है कि आपको यहाँ पे कॉल जो है उठाने से पहले पता चल जाता है कि किसका कॉल आ रहा है, उठाना चाहिए या नहीं उठाना चाहिए।
Hello Priyanka is calling. Hello Priyanka is calling. Hello Priyanka.
So guys ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो से जुड़ा कोई सवाल है आपके मन में तो आप हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हो। उम्मीद है ये ट्रिक आपको काफ़ी बढ़िया लगा होगा, काफ़ी पसंद आया होगा। सो गाइस मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में नए ट्रिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय दोस्तों।